वल्लब भाई पटेल जिनको हम आदर से सरदार पटेल के नाम से जानते हैं आज 31 अक्टूबर को उनकी 145 वी वर्ष गांठ है भारत की स्वतंतरता के उपरांत संपोर्न राष्ट्र को एकता के सूत्र में पिरोने वाले सरदार पटेल की जैनती को राष्ट्रिय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है 31 अक्टूबर 1875 को सरदार पटेल का जन्म गुजरात में हुआ उन्होंने लंडन जाकर बैरिस्टर की पढ़ाई की और वापस आकर एहमदावाद में वकालत करने लगे लेकिन देश की स्वतंतरता की चिंगारी ने उन्हें स्वतंतरता सेनानी बना दिया अनेक आंदोलन उनके नेत्रितु में सफल हुए महाद्मा गांधी ने उनको लोह पुरुष की उपाधी दी आजादी के बाद उन्होंने 562 रियासतों का विलिनी करन करके भारत को एकता के सूत्र में पिरोया वे स्वतंतर भारत के पहले ग्रिह मंत्री और उपप्रधान मंत्री थे IAS यानि की भारतिय प्रशासनिक सेवाओं की रूप रेखा तयार करने का श्रेब ही सरदार पटेल को ही जाता है 1991 में उनको माणो परांत भारत रत्म के सम्मान से नवाजा गया विश्व की सबसे उची प्रतिमा सरदार पटेल की ही है जिसको स्ट्रेच्यू आफ यूनिटी के नाम से जाना जाता है लौह पुरुष सरदार पटेल के जन्म दिवस पर समस्त आएमसी परिवार नतमस्तक है और शर्धांजली अर्पित करती है लौह पुरुष सरदार पटेल के जन्म दिवस पर कोटी-कोटी नमन गुण आयमसे